नमस्कार दोस्तों बिंद्या प्लस कीचेन में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज हम बनाएंगे अंगुरी बासुंदी चलिए तो दोस्तों बनाना शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी बासुंदी बनाने के लिए हमें चाहिए एक लीटर फूल फैट मिल्क वनफोर्थ कप चीनी एक टेबल स्पून बारीक कटा हो पिस्ता एक टेबल स्पून बारीक कटी हुई बादाम तीन से चार इलाइची इलाइची को हमने कूटके इसका पाउडर बना लिया है थोड़े से केसर के धागे दस से बारा अंगूर यानि के छोटे रसगुले ये रेसिपी हम आगे बना चुके हैं जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है एक कड़ाई पैन में हम एक लिटर दूद डालेंगे दूद को हम मेडियम टू हाई गैस पर उबलने देंगे दूद में अच्छे से उबाल आ गया है दूद को हम तब तक पकाएंगे जब तक दूद उबल उबल के आधाना हो जाए फ्लेम एक दम स्लो होनी चाहिए ध्यान ये रखना है दूद तले पे बिलकुल भी चिपकना नहीं चाहिए इसे हम लगातार इस तरीके से हिलाते रहेंगे केसर में हम थोड़ा गरम दूद डालेंगे इसमें हम डालेंगे केसर वाला दूद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूद हमारा उबल उबल के आधा हो गया है अभी हम इसमें वन पूर टी स्पून चीनी डालेंगे चीनी आप अपने हिसाब से कम याज ज्यादा कर सकते हैं इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, पांच मिनिट और इसे उबलने देंगे, चीनी रालने के बाद 5-7 मिनिट हमने इसे और पकाया है, अभी हम इसमें इलाईची पाउडर डालेंगे, मिला लेंगे इसे अच्छे से, बासूंदी की कंसिस्टनसी एकदम परफेक्ट है, इससे गाड़ी और ज्यादा नहीं करेंगे क्योंकि अंगुर बासुंदी में सोक नहीं होंगे यह बिलकुल रेडी है अभी हम गैस के फ्लेम बंद करेंगे और इसे बिलकुल ठंडा होने देंगे रबडी हमारी बिलकुल ठंडी हो गई है अभी हम इसे एक बार मिक्सी में चला ले सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल बिंद्या प्लस की चैन को और नौटिफेकेशन बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिसे के मेरी लेटेस्ट रेसेपी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे एकदम बढ़िया से स्मूध हमें टेक्स्टर मिला है अब हम इसे चेल्ड करने के लिए रख देंगे बांसुदी हमारी बढ़िया से चेल्ड हो गई है सबसे पहले हम अंगुर को स्कुईज कर लेंगे इसमें से सारा सुगर सिरफ हम निकाल देंगे इसके उपर हम बासुंदी डालेंगे अब हम इसके उपर केसर वाला दूद डालेंगे बारी कटे हुए बादाम और पिस्ता डालेंगे लास्ट में हम इसे चान्दी के वर्क से गार्निश करेंगे तो दोस्तो रड़ी है हमारी आज की रेसिपी अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आएं तो हमारी रेसिपी को लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए तो दोस्तों मिलते हैं फिर नहीं एक रेसिपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट में क्लिक कीजिए फिचर वीडियो को देखने के लिए राइट में क्लिक कीजिए अगर आपने हमारी चैनल का ट्रेलर नहीं देखा है तो टप सेंटर में क्लिक कीजिए थेंक्स फर वाचिंग